पूर्व फौजी ने घरेलू विवाद में अपनी पत्नी की गोली मारकर हत्या कर दी। घटना को अंजाम देने के बाद वो खुद तमंचा लेकर शिवली थाने पहुंच गया और हत्या किए जाने की जानकारी पुलिस कर्मियों को दी, जिसे सुनकर पुलिसकर्मी हैरान रह गए और आला अधिकारियों को घटना से अवगत कराया। इसके साथ शिवली थाना पुलिस और फॉरेंसिक विभाग की टीम मौके पर पहुंची और शव को कब्जे लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। वहीं फॉरेंसिक विभाग की टीम ने मौका ए वारदात से सभी साक्ष्यों को अपने कब्जे में ले लिया। जानकारी के मुताबिक यह वारदात शिवली कस्बे के शंकरनगर इलाके की है। शंकरनगर इलाके में रहने वाले पूर्व सैनिक हरीकृष्ण त्रिपाठी उम्र 70 साल सेना से रिटायर होने के बाद बैंक में नौकरी कर चुके हैं। सेवानिवृत्त होने के बाद वह घर पर ही रह रहे हैं। बुधवार दोपहर किसी बात को लेकर उनका पत्नी रेनू त्रिपाठी उम्र पैंसठ साल से विवाद हो गया। इस पर उन्होंने गुस्से में तमंचे से उनको गोली मार दी। इससे रेनू की मौके पर ही मौत हो गई। इसके बाद वो तमंचा लेकर कोतवाली पहुंच गए। वहां उसने अपनी पत्नी की गोली मारकर हत्या करने की पुलिस को जानकारी दी। इससे पुलिस कर्मियों में अफरा तफरी मच गई। Kotwal Pramod Shukla ने उससे तमंचा दूर रखवाने के बाद थाने में बिठाया। इसके बाद मौके पर पहुंचकर शव कब्जे में लेने के साथ वरिष्ठ अफसरों को इसकी जानकारी दी। घटना की जानकारी होते ही मोहल्ले के लोग स्तब्ध रह गए। एडिशनल ASP Ghanshyam Chaurasia ने जानकारी देते हुए बताया कि थाना शिवली में एक पूर्व फौजी ने आज अपनी पत्नी की हत्या कर दी। घटना को अंजाम देने के बाद पूर्व फौजी थाने आ गया था, जिसको गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। आगे की कार्रवाई की जा रही है। SANSANI OF INDIA टीम।
थाना शिवली में एक पैंसठ वर्षीय पूर्व फौजी ने अपनी पत्नी की जो बासठ साल की थी उसे गोली मारकर हत्या कर दी है। वो अवैध तमंचा लेकर के मारने के बाद थाने आ गया था और जिसकी गिरफ्तारी की गई है और पोस्टमार्टम पंचायतनामा की कार्रवाई प्रचलित है और इसके मर्डर के पीछे हत्या का मोटिव बताया गया है कि दोनों के बीच बहुत वर्षों से विवाद रहता था पति पत्नी के बीच, और आज वो अपने बेटे को इसी विवाद के दौरान मारने की कोशिश किया, जिसमें माँ सामने आ गई और माँ को उसने गोली मार दी। मुलजिम की गिरफ्तारी कर ली गई है और विवेचनात्मक कार्रवाई प्रचलित है।
अगर आप क्राइम वीडियो देखने के शौकीन हैं और अपने आसपास होने वाले क्राइम से अपडेट रहना चाहते हो तो तुरंत हमारे SANSANI OF INDIA YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।